नमश्कार आप सबका का आपकी अपने अपनी मसाला किचिन में होली आ लेά है हमें कुष ना कुष मिठा तो बनाना चाहिए लेकिन इस वक्त हमें खोया भी जरूर्फ होता है किसी उना किसी मैं मिठाई में खोय की जारत पड़ती है हम मार्कीट का खोया इसलिए नहीं लेते क्योंकि तिवहार के टाइम हमें सही खोया नहीं मिलता या हम कहीं ऐसी जगह रहते हैं जहां हमें फ्रेश खोया भी मिलता तो आप लोगों का टेंशन हो जाएगा बिलकुल खता इस खोय को देखेंगे कि आप बहुत ही आश्चरे होगा कि सरफ दो इंड्रीडियन्स से बिना गैस जलाए बहुत ही बढ़िया खोया बनाएंगे और इसे आप किसी में चीज को बना सकते हैं बिना किसी देंशन तो आज बहुत ही सरल टाइप का मैं खोया बना रही हूँ अक्सर खोया आपने सुना होगा कि या तो दूद से बनाया जाता है दूद को बहुत ज्यादा काड़ काड़ के हमें खोया बनाता है जैसे हम एक लीटर का भी अगर खोया बनाना चाहते है तो बहुत थोड़ा सा खोया बनता है और उसमें इतना हमारे पास टाइम होना चा जैसे अक्सर हम बनाते थे जब यह खोया मिल्क पाउडर से, कोई भी बिरेंट काफ उसमें हम तीन चीजें डालते थे, जैसे मिल्क पाउडर लेते थे, दूद लेते थे और शुद्धगी लेते थे, पर कई बार हमारे घर में शुद्धगी ना हो, या फिर कई लोग खोया बनाते हैं मिल्क पाउडर और क्रीम से लेकिन क्रीम नहीं हो तो क्या करें तो बहुत ही सरद तरीका है और इस खोय को देखकर आप बिल्कुल नहीं कहेंगे कि यह खोया जो है बहुत ही बढ़िया घर का बनाया हुआ खोया है यह देखिए बहुत ही दानेदार यह खोया है हमें इसी टाइप का खोया चाहिए होता है बहुत प्लेन प्लेन भी खोया नहीं चाहिए होता है और बहुत ही नरम सौफ सा खोया चाहिए होता है तो यह खोया तयार हुआ है कैसे हुआ है उसे हम देखिए यह देखिए मैंने एक कप लिया है किसी भी कमपनी का लें पतणचली या जो भी आपके पास आता है नैसले तो हमने ले लिया है और इसे मैं नाप लेते हूं यह कितने ग्राम्स हैं यह 125 ग्राम मिल्क पाउडर है यह जो बना हुआ है यह 125 राम मिल्क पाउडर से बना हुआ है अब हम दूसरा लेंगे जो हाफ कप होता है जैसे घर में आप एक बड़ी कटोरी लेते हैं उससे हम लेंगे यह देखें मेरे पास है यह दूद्ध एक लीटर दूद्ध है और इसकी यह मलाई यह ताजी मलाई ले ले और जो इसमें जगा बची है तो वो दूद्ध डाल देती हूँ मैं मतलब इस कप को मुझे पूरा करना है मलाई और दूद्ध के साथ बस सरफ यह दो चीजें चाहिए मुझे अब हम एक पैन ले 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 यह देखें मिल्क पाउडर लिया इसमें म मलाई और दूद्ध मिक्स कर रहे हूँ मलाई हमें इजीली मिलती है घर में और नहीं भी हो तो एक लीटर दूद्ध लाएं दूद्ध को आप यूज कर ले बस इसकी मलाई और थोड़ा सा दूद्ध जैसे ताजी-ताजी मलाई होती है दूद्ध के साथ वो ले ले ने है और इसे सरफ मिक्स करना है यह देखिए फूरी तरीके से मैंने मिक्स कर दिया है और गैस जलाने की जरूत नहीं है अभी थोड़ा सा आपको स्टिकी लग रहा होगा गीला लग रहा है अब आप क्या कीजे इसी कटोरी में निकाल लीजे यह देखिए इसमें हमने डाल दिय है और इसे आप 2 गंटे के लिए फ्रिज में रग देखिए मैंने रात को यह ख्वया बनाया था मुझे बहुत ही अच्छा लगा जब सुबह इसका मैंने ही रिजल्ट दिखा मैंने सोचा ही आपके साथ जरूर शेयर करना चाहिए यह आपके बहुत काम की चीज़े त्योह हो जाएगा उसके बाद आप जो चाहे इसका बना सकते हैं और यदि आपको दूद ज़्यादा लग रहा हो तो दूद की कॉंटिटी थोड़ी कम कर सकते हैं मलाई की कॉंटिटी थोड़ी कम कर सकते हैं आपको जितना थिक चाहिए उस रिसाफ़ से आप बना सकते हैं तो ब